Hindi Bible message prayer centre में आपका स्वागत है। रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं। लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि वर्तमान में जिएँ, प्रेजेंट टाइम में जिएँ। हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो अपना जीवन पास्ट में व्यतीत करते हैं। मींस हैं तो वो आज, आज का दिन वो अपने पास्ट की बातों को, बीती हुई बातों को याद कर करके बिता देते हैं पूरा दिन। वो केवल पुरानी बातों को याद करते रहते हैं, मेरे साथ में ऐसा क्यों हुआ, मुझे उसने धोखा क्यों दिया, अनेक प्रकार की बातें जो उनके साथ में गलत हुआ है उस पर वो आज के दिन को बर्बाद कर देते हैं सोच सोच कर। वे प्रेजेंट टाइम में नहीं जीते, आज का जो दिन है उसे वो नहीं जीते। आज के दिन जो अपॉर्चुनिटी उनके पास है, जो लोग उनके पास हैं, जो उनके का, जो काम उनके पास है, उस पे वो जीवन व्यतीत नहीं कर रहे हैं, उस पर वो अपने ध्यान को नहीं लगाए हुए हैं, बल्कि किस पर लगाए हुए हैं, जो उनके जीवन में पहले कभी सालों पहले हुआ। वो दिन भर उसी बात को सोचते हैं, रात भर उसी बात को सोचते हैं। इसलिए लोग कहते हैं ये डिप्रेस हो गए हैं, ये बहुत चिंतित रहते हैं, निराश रहते हैं, दुखी हैं। कारण क्या है? क्योंकि ये अपने प्रेजेंट टाइम को नहीं जी रहे हैं, ये पास्ट टाइम को आज जी रहे हैं। मींस ये उन घटनाओं को याद कर करके आज का दिन व्यतीत कर रहे हैं। और बहुत सारे भाई बहन हैं जो केवल फ्यूचर के लिए जीते हैं, वो आज, आज के दिन को नहीं जी रहे, बल्कि आज अपने दिमाग को, अपने सोच विचारों को केवल फ्यूचर पर लगाए हुए हैं, भविष्य पर लगाए हुए हैं। इसलिए वे भी चिंतित रहते हैं, वे भी निराश रहते हैं, वे भी दुखी रहते हैं कि आने वाले अगले साल मैं क्या करूँगा, जब मेरी शादी होगी तो मैं कैसे अपने जीवन को यापन करूँगा, कैसे इतना पैसा आएगा, मैं घर कैसे बनाऊँगा, दस साल बाद मैं गाड़ी कैसे लूँगा। इस प्रकार की बातें, अनेक प्रकार की बातें। दो साल बाद मेरे बच्चे होंगे तो उनका क्या होगा, इस प्रकार की बातें वो सोच सोच कर अपना आज खराब कर देते हैं, अपने आज के दिन को यूँ ही व्यतीत कर देते हैं, भविष्य की बातों को सोचकर या फिर पास्ट की बातों को सोचकर। लेकिन प्रेजेंट में जो इस समय वर्तमान है, जो आज का दिन है, उसे वो सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, उसका एंजॉय वो नहीं ले पाते हैं, उसका आनंद वो नहीं ले पाते हैं।
वो या तो आधा समय अपने पास्ट में रहेंगे, आधा समय अपने भविष्य में रहेंगे, जिस कारण से उन्हें नींद नहीं आती, चेहरे पर कोई खुशी नहीं, कोई आनंद नहीं जीवन में, 24 घंटे टेंशन में, लड़ाई झगड़ों में, अनेक प्रकार की बातें, जिसके कारण परिवार में मनमुटाव हो जाते हैं, दूरियाँ बढ़ जाती हैं। क्यों? क्योंकि इंसान हस्बैंड वाइफ की अगर यदि हम बात करें, वो एक कमरे में हैं लेकिन एक दूसरे से बात नहीं कर रहे। कारण क्या है? क्योंकि एक व्यक्ति अपने पास्ट के बारे में सोच रहा है, दूसरा व्यक्ति अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहा है, तीसरा व्यक्ति अपने मोबाइल में लगा हुआ है। वो कनेक्टेड नहीं है, वो कनेक्टेड नहीं है, इसलिए वो अपने जीवन का, उस दिन का आनंद नहीं ले पाते हैं। लेकिन परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है कुछ और। भजन संहिता 118 और उसका 24 पद यदि आप पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
आज वह दिन है जो यहोवा ने बनाया है, हम इसमें मग्न और आनंदित हों। आमीन।
क्या लिखा है यहां पर? कि आज का दिन यहोवा ने बनाया है। हर एक दिन यहोवा ने बनाया है, हम इस दिन में आनंदित हों और मग्न हों। इसीलिए यीशु मसीह कहते हैं कल की चिंता कल कर लेगा, आज के लिए आज का दिन ही बहुत है। आज के दिन को एंजॉय करो, आज के दिन का आनंद उठाओ। भजनकार दाऊद भी कह रहे हैं कि आज का दिन यहोवा ने मुझे दिया है, इसलिए मैं इसमें आनंदित होऊँगा, इसलिए मैं इसमें मग्न होऊँगा। लेकिन हमें से बहुत से भाई बहन हैं जो आज के दिन का आनंद नहीं ले पाते हैं, क्योंकि वो या तो आज के दिन में पास्ट की बातें सोच रहे हैं या फिर आज के दिन में अपने भविष्य की बातों को सोच रहे हैं, लेकिन आज के दिन का वो एंजॉय नहीं कर पाते। आज बच्चे उनके साथ में हैं लेकिन वो उनसे बात नहीं करते। आज उनकी पत्नी, उनका पति उनके साथ में है लेकिन उनसे वो बात नहीं करते, उनसे मन मिटाव है, उनसे दूरियाँ रखे हुए हैं। आज उनके पास अच्छा काम है लेकिन उस काम को वो महत्व नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि वो अपने भविष्य के बारे में सोच रहे हैं या फिर बैक पास्ट के बारे में सोच रहे हैं, जिसके कारण से जो आज उनके पास प्रभु ने दिया है उसे भी वो खोते चले जाते हैं, उसे भी वो भी उनके हाथ से निकलता चला जाता है, क्योंकि वो अपना 100% ना अपने परिवार को दे पाते हैं, ना 100% अपने काम को दे पाते हैं, ना 100% अपने आप को दे पाते हैं, कुछ भी नहीं कर पाते, फिर वो वहीं रुक जाते हैं। लेकिन आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूँगा, यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, यदि आप प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते हैं, तो आज आपको आज के दिन का आनंद लेना है। आपको जितना समय मिला है उस समय को आप यूटिलाइज करें, उस समय में आप आनंद को लें, उस समय में आप एंजॉय को करें अपने परिवार के साथ में, अपने भाई बहनों के साथ में, अपने बच्चों के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में, प्रभु के लोगों के साथ में, प्रभु के साथ में।
न कि अपना दिन खराब कर दे अपने पास्ट की बातों को सोचते सोचते, न कि अपना दिन खराब कर दे अपने भविष्य की बातों को सोचते सोचते। भविष्य में क्या होगा वो वहीं देखा जाएगा, पास्ट में क्या हुआ उसे आप बदल नहीं सकते, लेकिन आज का दिन जो आपको मिला है उसे आप बेहतर रूप से यदि आप जिएंगे, अच्छे तरीके से यदि आज आप करेंगे तो आपका भविष्य भी उज्जवल होगा। पास्ट चाहे आपका कितना ही खराब क्यों ना रहा हो, पास्ट में चाहे आपके साथ में कुछ भी क्यों ना हुआ हो, उसे आप बदल नहीं सकते, वो हो चुका है। लेकिन आने वाले भविष्य को आप बदल सकते हैं यदि आज आपने प्रेजेंट जो टाइम है उसमें जीना आपने शुरू कर दिया। अपने प्रेजेंट टाइम में जीना शुरू करो, न भविष्य में न पास्ट में, प्रेजेंट टाइम में। आज क्या है, आज का दिन प्रभु ने आपको दिया है, इस दिन में आनंदित हो, मग्न हो। जो कुछ भी आपके पास है, हो सकता है आज इस समय आप घटी कमियों में हो, भविष्य में जो होगा वो देखा जाएगा, लेकिन आज का दिन आपको अच्छे से व्यतीत करना है। इस, इस चिंता को अपने दिमाग से निकाल दें कि मैं एक घटी कमी में हूं, मैं कर्ज में हूं, कैसे दूंगा, क्या होगा। इस चिंता को निकाल दें, मेरे बच्चों का आने वाले दिनों में क्या होगा, निकाल दें इस बात को। आज का दिन देखें, कल का दिन आपको नहीं पता, आप देख भी पाएंगे कि नहीं, परसों का दिन हमें नहीं पता, लेकिन आज का दिन हमें पता है। आज हम जीवित हैं, इसलिए आज जो कुछ करना है आज करना है। आज के दिन का आनंद लो, आज के दिन मग्न हो, क्योंकि ये परमेश्वर ने आपको दिया हुआ है। आपके रिश्तों में जो कड़वाहट है उन्हें आज दूर करें, आज मेल मिलाप कर लें, आज एक दूसरे के साथ में समय व्यतीत करें, क्योंकि कल आए ना आए, किसने देखा है? किसी ने नहीं। आज अपने जीवन का आनंद लें। कई बार देखा जाता है कि परिवार कहीं घूमने गए हैं, लेकिन कुछ लोग केवल पास्ट की बातों पर लगे हुए हैं, सोचने पर लगे हुए हैं। कई बार देखा जाता है किसी परिवार में कुछ सेलिब्रेशन है, कुछ पार्टी है, कुछ हो रहा है उनके घर में, लेकिन कुछ लोग जो पास्ट की बातों में उलझे हुए हैं, जिनके मुंह पे 24 घंटे दुख का रोना है, अपने दुखड़ा ही है, ऐसे हुआ मेरे जीवन में, वैसे हुआ मेरे जीवन में, वैसे हुआ मेरे जीवन में, आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। नहीं, आपको आज के दिन का आनंद लेना है। ये समय जो प्रभु ने आपको दिया है ये दोबारा नहीं आएगा। ये व्यक्ति जो आपके पास है शायद ये कल रहे न रहे। आज आप आनंद लें, आज आप आनंद लें। इस जगह पर क्या पता कल आप आए ना आए, आज यहां पर हैं, आज आनंद लें। इस काम को जो आप कर रहे हैं, क्या पता कल मौका मिले न मिले इस काम को करने का, आज इस काम को करके अपना 100% दें।
अपना समय खराब न करें, अपनी रातों को खराब न करें, पीछे की बातों को सोचने में और आगे की बातों को सोचने में। प्रेजेंट टाइम में जिए। हम यूसुफ के विषय में देखते हैं, यूसुफ के जीवन में बहुत सारी विपत्तियां, संकट आए। कहीं भी नहीं लिखा कि यूसुफ अपने पिछले दिनों की उन बातों को याद करता था कि कैसे उसके भाइयों ने उसे धोखा दिया, उसे गड्ढे में गिरा दिया। वो तो अच्छा करता था लेकिन उसके साथ में बुरा होता था, वो जेल में च-, कुछ भी नहीं लिखा, कुछ भी नहीं। लास्ट में यूसुफ एक बात को कहता है कि परमेश्वर ने मेरे लिए हर बात में भलाई को उत्पन्न की। और यूसुफ हर काम में सफल होता था। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो अपने प्रतिदिन का आनंद लेता था। क्योंकि वो जेल में भी आनंदित है, पोतीफर के घर में भी आनंदित है, उस गड्ढे में भी आनंदित है और गुलामी में भी आनंदित है। जो काम उसे मिला उसने वो परफेक्ट तरीके से किया। उसने दोष नहीं लगाया अपने भाइयों पर, उसने दोष नहीं लगाया किसी और पर। जो उसे मिला था वो उसको करता चला गया, जो काम उसके पास था वो उसको करता चला गया। जिस परिस्थिति में था उसी में वो खुश रहा, जिस जगह पर था उसका आनंद लेना उसने शुरू किया। जानते हैं कुछ ही समय बाद परमेश्वर ने उसे शिरोमणि ठहराएगा। ऐसा ही प्रभु आपके जीवन में करेगा यदि आप प्रतिदिन का आनंद लेना शुरू करेंगे। प्रतिदिन का आनंद लें, अपने दिनों को पीछे की बातों को सोचने में और आगे की बातों को सोचने में खराब न करें। इसीलिए परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है कि पुरानी बीती हुई घटनाओं को याद मत करो। देखो मैं तुम्हारे लिए कुछ नया करने पर हूं, जो बातें तुमसे छुपी नहीं रहेंगी बल्कि बहुत जल्द तुम पर प्रकट होंगी। इसलिए आनंद ले, आज के दिन का आनंद ले। प्रभु मेरे जीवन में कुछ अद्भुत करने पर है, इसलिए आज आनंद उठे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
सभी को जय मसीह की। मैं छिंदवाड़ा जिले मध्य प्रदेश से बोल रही हूँ। मैं Amrita masih pk भैया की रोज़ प्रार्थना सुनती हूँ। मेरी गवाही यह है कि मैं तीन सालों से हम बहुत परेशान थे, हमें हमारे घर नहीं था। हमें प्रभु ने एक इच्छा अनुसार अच्छा घर दिया, उनकी कमी को भी पूर्ति किया। और दूसरी गवाही यह है कि मैं बहुत तकलीफ होती थी मुझे बोलने में, मेरे हाथ में बहुत तकलीफ थी और मैं बोलती नहीं थी। मुझे बोलने की शक्ति थी प्रभु ने, और प्रभु की कृपा से मैं पूरी रीति से भी चंगी हो जाऊँगी। सभी को जय मसीह।
आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो सुंदर सी सुबह के लिए। मैं आशा करती हूँ इस गवाही को सुनकर आप बहुत आयत से आशीषित हुए हैं। आपके लाइफ में भी प्रभु ने प्रार्थना के दौरान बहुत से कार्य किए हैं। आप उन गवाहियों को हमें साफ-साफ रिकॉर्ड करके इस नंबर पर भेजें ताकि जितने भी लोग आपकी गवाही सुने वो प्रभु के नाम की महिमा को करे। आइए मेरे साथ मिलकर इस सुबह में परमेश्वर की उपस्थिति में आए और परमेश्वर से प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में काम करेंगे, क्योंकि हमारा परमेश्वर प्रार्थनाओं को सुनने वाला परमेश्वर है। आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, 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 धन्यवाद करते हैं पिता, हम आपका आदर करते हैं, हम आपका आदर करते हैं यीशु। धन्यवाद, आप हमारे जीवन के प्रभु हैं और आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं यीशु। आपका धन्यवाद करते हैं। आपने अपने लहू से प्रभु जी हमें साफ किया है, हमें धोया है, आपने हमारे गुनाहों को माफ किया है प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आपने अपने स्वर्ग का नागरिक हमें बना दिया प्रभु जी, अनंत जीवन के राज्य में हमें प्रवेश कराया है खुदावंद, हमारे गुनाहों को उठा लिया खुदा। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ पिता। जितने भी लोग हमारे साथ इस सुबह की प्रार्थना में शामिल हैं प्रभु यीशु, आपका आनंद, आपकी शांति, आपका चैन प्रभु, आपका विश्राम प्रभु इनके जीवनों में आए पिता। प्रभु ये इंटरनल प्रभु आपकी पॉजिटिविटी को महसूस करने पाए पिता। हर प्रकार की नकारात्मक बातें, डाइवर्ट करने वाली बातें, घबराने वाली बातें, व्याकुल करने और बेचैन करने वाली बातों को हम कहते हैं जाओ इसी वक्त इनके जीवनों को छोड़कर। ये इस समय प्रभु शांति को महसूस करे, क्योंकि आप शांति के राजकुमार हैं प्रभु। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ, आदर करती हूँ। आज की सुंदर सुबह में आए हुए वचन का आदर करते हैं प्रभु, आपकी वाणी का आदर करते हैं प्रभु, जो हम तक पहुँची है पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आप चाहते हैं अपने लोगों के लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना, उन्हें बदलना, उनके जीवन को आशीषित करना, उन्हें आगे बढ़ाना। मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपका वचन हमें हर दिन प्रभु जी नई नई बातों को सिखा रहा है प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता आज के दिन में प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आज हम जीवित हैं और आज के दिन में हम जो भी कार्य करें प्रभु आपकी महिमा और आपके राज्य के लिए हो पिता। प्यारे प्रभु जी, आप हमें पॉजिटिव, अ, पॉजिटिव आइडियाज दें प्रभु जी, हमारे हार्ट को प्रभु आप शुद्ध करें प्रभु, और जो कुछ भी प्रभु हम आपके राज्य के लिए करते हैं उससे प्रभु आपका राज्य बढ़ने पाए। आज के दिन में प्रभु जो वचन प्रभु आपने दिया है, आज वो दिन है जो यहोवा ने बनाया है, इसमें हम आनंदित और मग्न हों। हाँ परमेश्वर पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आज आपने इस बात को हमें अपने वचन के द्वारा सिखाया कि हम अपने प्रेजेंट को परमेश्वर पिता पूरे आनंदित होकर, मग्न होकर उसका आनंद उठाने पाए प्रभु जी, उसका प्रभु लुत्फ लेने पाए परमेश्वर पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु आज हर एक जन प्रभु, हर एक भाई बहन प्रभु जी अपने पास्ट को ये प्रभु तेरे नाम से भुलाने पाए पिता परमेश्वर, और अपने फ्यूचर की बातों को प्रभु स्टॉप करके अपने प्रेजेंट को प्रभु बहुत ही अद्भुत तरीके से जीने पाए। इस प्रेजेंट में परमेश्वर पिता ये प्रभु अद्भुत तरीके से प्रभु इसका आनंद लेने पाए परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु इस समय बहुत से लोग प्रभु अपने भविष्य की चिंताओं में हैं। खुदावंद यीशु मसीह आज प्रभु आपका वचन उनके पास पहुंचा है कि वो अपने प्रेजेंट को, जो आज का दिन है प्रभु, उसका आनंद लेकर अपने परिवार, अपने परिवार के साथ, अपने पति, अपने पत्नी के साथ, अपने माता पिता, अपने बच्चों के साथ, परमेश्वर के साथ प्रभु इस दिन का आनंद ले सके और आज के दिन के जो कार्य हैं उसे वो हंड्रेड परसेंट प्रभु कर सके, अपना हंड्रेड परसेंट प्रभु आज के दिन में आपके राज्य के लिए दे सके पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आपका वचन हमें बहुत पॉजिटिव करता है, हमें इंस्ट्रक्ट करता है, हमें कोऑर्डिनेट करता है, हमें गाइड करता है और हमें पॉजिटिव बनाता है। मैं धन्यवाद करती हूँ आपके वचन के लिए प्रभु कि आज के सुंदर सुबह में सुंदर वचन के द्वारा प्रभु आज आपने हर एक की चिंताओं को दूर किया है। प्रभु जो अपने पास्ट को बार बार रिपीट कर रहे हैं प्रभु, जिसके कारण प्रभु अपने प्रेजेंट को खराब करे, तो प्रभु हर एक वो बुरी घटना, हर एक वो बीती हुई यादें प्रभु जो बदलना मुश्किल है प्रभु, इसी वक्त इनके जीवन से हम उसे कैंसिल करते हैं, नष्ट करते हैं। प्रभु आज के दिन में इन भाई बहनों को पिता आज का दिन प्रभु बखूबी और बहुत ही बेहतर रीति से प्रभु जीने में आप इनकी सहायता करें। प्रभु आज जितने भी लोग बीमारी में हैं, दर्द में है, तकलीफ में है, घाव में है, चोट में है पिता, यीशु के नाम से पिता उन सारी बीमारियों को, दर्द को, रोग को, घाव को, चोट को, इन्फेक्शन को, allergy, cancer, paralyse, tumour, BP, sugar, हर एक रोग के ऊपर, हर एक बीमारी के ऊपर प्रभुता करते हैं और कहते हैं यीशु के नाम से बीमारियां जाओ इन भाई बहनों के शरीर को छोड़कर, बच्चों के शरीर को छोड़कर, बुजुर्गों के शरीर को छोड़कर, तुम्हारा कोई अधिकार हम सब के शरीरों में नहीं है, जाओ यीशु के नाम से। इसी वक्त तेरा वचन कहता है कि मैं ही तेरा चंगा करने वाला परमेश्वर हूं। धन्यवाद पिता कि तूने हर एक व्यक्ति को, हर एक भाई, हर एक बहन को, बुजुर्गों को, बच्चों को पिता उनके सारे रोगों से आजाद कर दिया। धन्यवाद पिता। आज के दिन में प्रभु जितने भी भाई बहनों के जीवन में प्रभु कुछ खुशियों के पल हैं प्रभु जी, आज उनका जन्मदिन है प्रभु, आज का दिन प्रभु इनके लिए बहुत आयत से आशीष का कारण होने पाए। और आज के दिन में प्रभु जी एक नया साल आपने इनके जीवन में दिया है, दीर्घ आयु दे और पूरे साल प्रभु तेरी उपस्थिति में चल सके पिता। प्रभु अपने दान वरदानों से भरे प्रभु जी और इनके मनोरथों को, इनकी इच्छा को आप पूरा करें। जितने भी भाई बहन प्रभु जी इस समय प्रभु जी जॉब के लिए प्रभु प्रार्थना कर रहे हैं, खुदावंद एक बेस्ट जॉब देकर इन्हें ब्लेस करें प्रभु, इन्हें बच्चे की आशीष देकर ब्लेस करें, घर की आशीष देकर ब्लेस करें प्रभु, और वो आपने दे दिया है प्रभु, आपके लोग रिसीव करने पाए पिता। धन्यवाद करते पिता। हर एक प्रार्थना विनती जो यूट्यूब कमेंट्स, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम में आई है पिता, धन्यवाद आपने सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। और जितनों ने हमारे साथ मिलकर प्रार्थना की पिता धन्यवाद। आज बहुत सारे लोग अपने मन में पॉजिटिव हुए हैं और वो आज के दिन का आनंद उठाने के लिए तैयार हैं पिता।
धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, हर एक की आपने सहायता किया, मदद किया और जितने भी भाई बहन कर्जे में, फाइनेंशियल प्रॉब्लम में, जरूरतों में है पिता, धन्यवाद तूने अपने महिमा मैदान से उनके लिए सब कुछ पूरा किया, कर्ज मुक्त किया। तेरे लोग हाथ फैलाने वाले नहीं परंतु हाथ बढ़ाकर दूसरों की सहायता करने वाले बने। ऐसे आप इनके जीवन को चेंज करें प्रभु। धन्यवाद पिता। छोटे बच्चों को, नौजवानों को, बुजुर्गों को हर प्रकार की बुरी दृष्टि से, गलत कामों से, स्कैम से, फ्रॉड से, धोखे से हर एक जन को प्रोटेक्ट करें प्रभु। आप हम सबके चारों ओर आपकी सी सहरपना है। हर प्रकार का दुष्ट का कार्य इसी वक्त इनके जीवन से चला जाए, दुष्ट आत्माएं चली जाएं यीशु के नाम से। धन्यवाद पिता, हम सबके ऊपर आपकी प्रभुता है पिता। धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।